चलो यहाँ देखो, अपन internet and web designing पढ़ रहे हैं, तो हमारी दूसरी यूनिट में क्या है देखो जरा, HTML है ना। तो HTML के बारे में बेसिक चीज़ें पहले जान लेते हैं और उसके बाद हम उसकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक। तो HTML क्या होता है आ, उसके बारे में देखते हैं अपन पहले। देखो क्या है HTML। HTML का मतलब होता है hyper text markup language, hyper text markup language, ये पूरा नाम हो गया। अब एक एक शब्द को समझते हैं, ठीक है। हाइपर का मतलब तो हमको पता नहीं, पर टेक्स्ट का मतलब हमको पता है, पता है। लैंग्वेज का मतलब भी पता है। लैंग्वेज मतलब होता है विचारों का आदान प्रदान, यानी कि कोई भी चीज़ एक जगह दूसरी जगह जा रही है तो किस माध्यम से जा रही है, लैंग्वेज, ठीक है। तो टेक्स्ट क्या है, जो टाइपिंग वाला है, जो हम टाइप करते हैं उसे क्या बोलेंगे, टेक्स्ट। अब दो शब्दों का मतलब समझना है, एक हाइपर का मतलब समझना और एक मार्कअप का मतलब। तो हाइपर का मतलब समझते हैं, हमने डेली डेली बात कर रहे हैं हम कि कोई वेबसाइट में हम काम करते हैं, करते कि नहीं करते। चलो गूगल की बात करते थे, और यहाँ पे हम बात करते हैं न्यूज़। न्यूज़ पढ़ते हो आप, पढ़ते कि नहीं पढ़ते? तो जैसे न्यूज़ पढ़ते हो तो देखो, ये देखो आपको क्लिक करने को आ रहा है, देखो यहाँ सिंपल देखो कर्सर का निशान देखो कैसा आ रहा है, पॉइंटर। अब यहाँ देखो हैंड वाला पॉइंटर आ रहा है, हैंड वाला पॉइंटर आ रहा ना, तो हैंड वाला पॉइंटर क्या दर्शाता बताओ जरा मुझे। ये नॉर्मल पॉइंटर और हैंड वाले पॉइंटर में क्या अंतर है, मतलब क्या है वो, क्या इससे कैसे अलग है? जैसे ये अलग है तीर का निशान और ये अलग है, तो इन दोनों में क्या अंतर है? देखो यहाँ, देखो यहाँ पे अगर हम देखो ये नॉर्मल है, यहाँ कुछ करेंगे तो कुछ हो रहा है क्या? नहीं, पर यहाँ क्लिक करेंगे तो कुछ ना कुछ क्या खुलेगा, हाँ, मतलब आप समझ सकते हैं कि ऐसा टेक्स्ट जिस पे लिंक हो। देखो एक तो होता है नॉर्मल, देखो यहाँ कुछ हो रहा है क्या, और यहाँ पे हो रहा है, तो ये जो है नॉर्मल टेक्स्ट है आपका, पर ये आपका हाइपर टेक्स्ट है। जैसे हम MS Word पढ़ते थे, पढ़े थे कि पढ़े MS Word पढ़े हैं ना। MS Word में चलते हैं अपन। MS Word में जब हम कोई काम करते हैं तो हमने मान लो ऐसे लिख देते हैं HTML, तो HTML हमने लिखे, ये HTML, और एक और HTML हम लिख देते हैं यहाँ पे, और इसको सेलेक्ट करके हम दे देते हैं, देखो इंसर्ट में जाते हैं और यहाँ पे जाके लिंक पे जाते हैं और बेसिक ऑफ internet पे क्लिक कर लेते हैं। अब दोनों में क्या अंतर है बताओ मुझे। जैसे देखो यहाँ पे हैंड का निशान आ रहा है और यहाँ पे कुछ आ रहा है क्या, तो इसको अपन बोलेंगे ओनली टेक्स्ट, पर इसको बोलेंगे हाइपर टेक्स्ट। क्यों? क्योंकि उस पर हाइपर लिंक है, मतलब जिस भी टेक्स्ट में हाइपर लिंक चली जाती है वो क्या कहलाता है, हाइपर टेक्स्ट, और जिसमें हाइपर लिंक नहीं रहती वो नॉर्मल टेक्स्ट। मार्कअप का मतलब समझो, मार्कअप मतलब होता है दोनों तरफ ब्रैकेट। मान लो मैं HTML ही लिखना चाहता हूँ तो दोनों तरफ मैंने क्या लगाया बताओ जरा, लेस देन ग्रेटर देन, है ना, मतलब मार्क किया गया है। HTML भाग सकता है कि कहीं नहीं, तो जब वो भाग नहीं सकता मतलब कैसे है वो मार्कअप, और इसी से लैंग्वेज बनी हमारी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। अब इसका मुख्य उद्देश्य क्या है बताओ मुझे। ये जो है वेब पेज बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, है ना, क्रिएट वेब पेज। किसका उपयोग किया जाता है वेब पेज बनाने के लिए? HTML का, ठीक है। तो HTML का फुल फॉर्म भी समझ गए, ठीक है। अब इसको बनाने का श्रेय किसको जाता है बताओ जरा। 1990 के आसपास टिम बर्नर ली ने बनाया था। किसने बनाया था? टिम बर्नर ली ने। और इसी के साथ में और कुछ बनाया था उनने? डब्ल्यू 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 साथ में यू आर एल और साथ में HTML। ये तीन टेक्नोलॉजी बनी तभी हम Internet में काम कर पाते हैं। बताओ जरा, जैसे मान लो कोई चीज़ स्टोर नहीं है तो वो कहाँ से लाएंगे? डब्ल्यू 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 स्टोर रखता है। यू आर एल मतलब एक एड्रेस बताता है कि लाना है और किस फॉर्म में लाना है, HTML फॉर्म में लाना है। अब HTML क्या है? यूनिवर्सल लैंग्वेज है ना। आपके ब्राउज़र में, मान लो आपका ब्राउज़र कोई भी हो, आपके ब्राउज़र में जो है उसको रीड करने की क्षमता होती है लैंग्वेज को। देखो हम यहाँ पे कोई भी चीज़ जैसे गूगल न्यूज़ पढ़े तो गूगल न्यूज़ में हम चले तो देखो हमारे सामने पेज खुल गया न्यूज़ का, ही खुल गया। तो किस फॉर्म में ये मटेरियल? HTML के फॉर्म में। कैसे है? HTML के फॉर्म में। इसके लिए अपन देखो सीधे दबाते हैं F12, कीबोर्ड में F12 फंक्शन की होती है। जैसे हमने F12 फंक्शन की दबाए, देखो साइड में आपको कोड लिखा आता होगा, देखो दिख रहा है। तो देखो इस पे हमने यहाँ क्लिक करे, यहाँ पे देखो, ये देखो दिख रहा है, ये देखो नीचे HTML लिखा आ रहा होगा। इसका मतलब शुरू कहाँ से हुआ? देखो HTML से, और नीचे भी ख़त्म कहाँ से हुआ? HTML। तो ये बेसिक जो वेब पेज बना है वो ले दे के बात होती है HTML की। HTML नहीं सीखेंगे तो कुछ बन पाएगा। उसके बाद मैंने बताया था HTML जब आप सीख लेते तो उसको आपको क्या करना पड़ता है? फॉर्मेट। तो उसके लिए ज़रूरत पड़ती है CSS की। पड़ती कि नहीं पड़ती? सजाने के लिए, जैसे बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन करना है तो बार बार फॉर्मेटिंग से बचना है तो हमको क्या करना पड़ेगा? CSS का उपयोग करना पड़ेगा। और एक और होती है जावा स्क्रिप्ट, जिसके थ्रू हम क्या करते हैं? एक्टिविटी लाते हैं। मतलब रन टाइम पे जैसे मान लो कोई आ, एक मशीन रख दो, मान लो ये मशीन है जिसमें क्या है, मतलब कुछ एक्टिविटी नहीं हो रही, ठीक। और साइड में रख दो एक इंसान को, इंसान को सुई टोचो कुछ होता है कि नहीं? नहीं होगा। मतलब रन टाइम पे कुछ काम कर रहा है, मतलब उसमें क्या है, उसमें जावा स्क्रिप्ट उपयोग है क्योंकि एक्टिविटी हो रही है। सीधे सजा कर रख दो एक पुतला और एक रख दो क्या इंसान, तो पुतला कोई एक्टिविटी करेगा क्या? कौन करेगा? इंसान। तो डायनेमिक रूप से अगर एक्टिविटी करना तो किसका उपयोग करते हैं हम? जावा स्क्रिप्ट का। उसको फॉर्मेट करना तो CSS का। पर ये दोनों काम कब करेंगे? जब HTML रहेगा, क्योंकि स्ट्रक्चर ही नहीं रहेगा, आप सजा कैसे दोगे? आप खाली पत्थर को पोत दो, कोई मतलब थोड़ी आदमी जैसे दिखेगा नहीं। तो पहले स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, फिर फॉर्मेट करना पड़ेगा, फिर उसको डायनेमिक रूप देना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि HTML जब यूज़ करते हैं तो HTML में कुछ भी चीज़ें उपयोग होती है टैग के फॉर्म में। कैसे उपयोग होती है? टैग। और टैग हमेशा लिखा जाता है इस फॉर्म में। कैसे? जैसे मैंने अभी शुरू में बताया था मार्क करके, मतलब इधर भी क्या रहना चाहिए, एक का ब्रैकेट रहना चाहिए और इधर भी। इन ब्रैकेट को हम लेस देन ग्रेटर देन बोल सकते हैं, पर मार्क कर दिए हमने एक तरीके से, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा बताओ मुझे? टैग।
समझ गए? तो मतलब इसी प्रकार के बहुत सारे टैग का कलेक्शन क्या हो गया आपका, HTML, जिसके थ्रू क्या बनाते हैं हम, वेब पेज बनाते हैं, ठीक है। अब एक चीज़ और देखो, जैसे हम HTML web page बनाना चाहते हैं तो हमको मुख्य रूप से कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहले हमको टेक्स्ट एडिटर, किसकी ज़रूरत पड़ती है, टेक्स्ट एडिटर या फिर HTML एडिटर की। ये होता क्या है देखते हैं अब भी। दूसरा हमको ज़रूरत पड़ती है वेब ब्राउज़र की। वेब ब्राउज़र पता है ना, पता है कि नहीं? और तीसरा पड़ती है HTML लैंग्वेज की, मतलब HTML ही बोल दो। चलो, टेक्स्ट एडिटर क्या होता है, टेक्स्ट का मतलब क्या होता है बताओ मुझे। टेक्स्ट मतलब जो लिखा है, और एडिटर मतलब जो टाइप भी कर सकता है, सुधार भी सकता है, जो भी काम करना वो क्या कहलाता है आपका, एडिटर। तो टेक्स्ट एडिटर या HTML editor, HTML editor भी वही है, ले देखें। तो इसके अंतर्गत क्या जाता है, हम किस में काम कर रहे हैं बताओ जरा अभी, नोटपैड में। तो नोटपैड अपने आप में क्या है, टेक्स्ट एडिटर है ना। और नोटपैड की फाइल का एक्सटेंशन भी पता होगा आपको, डॉट टी एक्स टी पढ़े था अपन ने, सेव करते कि नहीं? देखो फाइल में जाते, सेव करें, देखो यहाँ लिखा आ रहा है डॉट टी एक्स टी। पर चलो नोटपैड समझ गए। नोटपैड मतलब एक टेक्स्ट एडिटर जहाँ पे हम नॉर्मल टेक्स्ट टाइप कर सकते हैं और हम HTML का कोड भी यहीं लिख सकते हैं। पर एक चीज़ ध्यान दो, अगर हम यहाँ पे नॉर्मल टेक्स्ट फाइल लिखते हैं और उसको सेव करते हैं, करते कि नहीं करते सेव, करे थे ना सेव, तो कौन से एक्सटेंशन से सेव होगी, डॉट टी एक्स टी होगी ना। तो हम उसको नॉर्मल बोल देंगे टेक्स्ट फाइल। पर हम यहाँ टेक्स्ट बना, टेक्स्ट फाइल बना रहे हैं कि क्या बना रहे हैं हम, क्या बनाना चाह रहे हैं हम, वेब पेज। तो वेब पेज की फाइल का एक्सटेंशन डॉट टी एक्स टी तो होगा नहीं, क्या होगा, डॉट HTML। क्या होगा, डॉट HTML। अच्छा, वो रन कहाँ होगा, कोई भी Internet में, मतलब वेब, जो वेब पेज बनाते हैं या वेबसाइट बनाते हैं वो कहाँ आती है, वेब पेज में। वेब पेज नहीं, वेब ब्राउजर। ये क्या है, गूगल क्रोम वेब ब्राउजर है, इसी में रन होगी कि नहीं कोई भी चीज़ है। अच्छा, कोई वेबसाइट आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में रन करोगे, वेब ब्राउजर में रन करोगे? तो आपके पास जब आप वेब पेज बना लोगे तो आपको दूसरी ज़रूरत किसकी पड़ेगी, वेब ब्राउजर की। अब इन दोनों में काम करना था, हमको HTML की जानकारी होना चाहिए, तो ये तीसरा पॉइंट तो जरूरी है। उसके बाद किसकी ज़रूरत पड़ी, टेक्स्ट एडिटर की। उसके बाद रन कराने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ी, वेब ब्राउज़र की। चलो अब हम एक नई फाइल बना लेते हैं। नॉर्मल एक फाइल बना के दिखाता हूँ आपको, जिसमें हम कुछ टैग लिखते हैं और उन्हीं टैग को फिर हम आगे और विस्तार से बात करेंगे। चलो, सबसे पहला टैग जैसे कि मैंने बताया था, सबसे पहला टैग आपका HTML होता है। अब एक और चीज़, यहाँ पर जो टैग आते हैं, जैसे हमने यहाँ देखे थे, कैसे लिखते हैं हम टैग, और टैग हमेशा कैसे आते हैं, पेयर में। पेयर का मतलब समझते कि नहीं, अकेले आने में डर लगता है, ऐसा मान लो, तो जोड़ी से आते हैं, समझ गए। जैसे दो दोस्त है, एक दूसरे को छोड़ के कहीं जाते तो वो पेयर में आते हैं। आप कुछ रहते हैं दमदार धाका टाइप के कि नहीं हमको डर नहीं लगता, अकेले चलो, तो एक आते हैं अनपेयर्ड। कैसे आते हैं, एक अनपेयर्ड, एक आता है पेयर में और एक आते हैं अनपेयर्ड, ठीक है। स्पेलिंग ऐसी आएगी क्या, चलो देख लेना उसमें। चलो पेयर्ड में मतलब होता है कि जोड़े से आते हैं, यानी कि यहाँ पे ऐसे के दो टैग आएंगे इसी के, और अनपेयर में मतलब ऐसा का एक टैग आएगा। तो कौन है, दो चीज़ तो समझ में आ गई, जोड़े से आएंगे और बिना जोड़े से आएंगे। अच्छा, जोड़े से भी आ रहा है तो आपको ध्यान रखना है कि जोड़े में एक स्टार्ट टैग आएगा, स्टार्ट, या फिर उसको बोल सकते हैं ओपनिंग टैग, और एक और आएगा आपका क्लोजिंग टैग, मतलब एक ओपन करेगा उस टैग को और एक करेगा क्लोज। ठीक है, जब जोड़े से आएंगे, और जब जोड़े से नहीं आएंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है, ओपन करो कुछ करो, है ना, तो वो अपने आप में ओपन क्लोज रहता है, उसकी दिक्कत नहीं। तो अभी हमको समझ में आया कि कोई भी HTML में लिखा जाता है उसे टैग बोलते हैं। टैग हमेशा ब्रैकेट में लिखा जाता है, ये चीज़ रहना चाहिए। स्पेलिंग आपको मिस्टेक नहीं करना, जो भी रहती। पेयर में आते हैं अभी, जब अनपेयर वाले आएंगे तो वो बाद में देख लेंगे। जब पेयर में आ रहे थे एक ओपन होगा और एक क्लोज होगा। अच्छा, ओपन करने के लिए हमने देखे हैं ऐसा लिखते हैं अपन, ये देखो, और क्लोज करने के लिए हम कैसा लिखते हैं, क्लोज करने के लिए हम सीधे डंडी लगाते हैं ये वाली, और इस प्रकार से हम लिख देते हैं। क्या लगा एक्स्ट्रा बताओ, इसमें, इसमें और इसमें क्या अंतर है बताओ, इसमें और इसमें क्या अंतर है? स्लैश, स्लैश है ना, डिवाइड वाला निशान। तो ये स्लैश जो बताता है कि क्या करना है, बंद करना है। क्या बताता है? बंद करना। और ये क्या बताता है? ओपन करना है। ठीक है, तो अभी हमने ओपन कर दिए। अब एक बात होती है कि जो टैग सबसे पहले शुरू हुआ, मान लो HTML सबसे पहले शुरू हुआ, तो हमने वेब पेज में देखे थे क्या, देखो जरा यहाँ देखो, एफ ट्वेल्व दबाओ फिर से, और यहाँ देखो इसमें जाकर सबसे शुरू में HTML हुआ, तो HTML सबसे शुरू हुआ तो इसको सबसे पहले बंद भी होना था। देखो जबकि लास्ट में बंद हुआ हुआ। फिर क्या शुरू शुरू हुआ, हेड। तो हेड का काम कहीं ना कहीं ख़त्म हो गया होगा, उसने अपने आप को बंद कर लिया होगा। देखो वहीं ख़त्म करके, वहीं कुछ काम नहीं करा तो बंद कर लिया उनने। जैसे अपनी मान लो हम वेब पेज की बात करते हैं, तो वेब पेज में हेडर क्या कहलाएगा, ऊपर वाला पट्टा, और बीच वाला क्या कहलाएगा, बॉडी। तो हेड ऊपर ही खत्म हुआ कि नहीं, कि नीचे तक आया? तो दूसरा पॉइंट में हेड शुरू हुआ, उनने अपने आप को ऊपर ही खत्म कर लिया। हालांकि होगा उसमें कुछ ना कुछ, देखो अंदर बहुत सारी चीज़ है, है ना, डॉट डॉट में उनने इसलिए बताया क्योंकि भाई ज़्यादा लोड ना आए। इस एरो को अपन दबा देंगे यहाँ पे तो वो अपने आप को सिकोड़ लेगा, कोलैप्स कर लेगा। अब नीचे क्या शुरू हुआ बताओ जरा, बॉडी। तो बॉडी कहाँ तक आई है, HTML के बाद तक आई कि पहले तक आई? क्योंकि लास्ट में HTML बंद होगा जो पहले शुरू हुआ था। तो अब ये चीज़ समझ में आई, जो चीज़ पहले शुरू होती है वो सबसे लास्ट में बंद होती है। समझ गए सीक्वेंस, समझ गए नहीं? जो पहले आया लास्ट में जाएगा, क्योंकि आप देखो कोई बुक रखते हो आप तो सबसे लास्ट में ड्रॉज में बुक रखे हो, तो रखते गए रखते गए रखते गए, अब सबसे पहले कौन सी निकलेगी, जो पहले पहले रखे नहीं, सबसे बाद में रखे वो पीछे पीछे निकल जाएगी, निकल जाएगी।
वो लास्ट
ऐसा नहीं कि घूम के पहले वो आ रही, ड्रॉज से घुस के कहाँ से आ जाएगी, हाँ ठीक है।
फर्स्ट और लास्ट वर्ड।
लीफो बोलते हैं उसको, लास्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो सबसे लास्ट में गई है वो पहले निकल जा रहा है, समझ गए। तो HTML में एंटर करके हम बंद नहीं कर देंगे HTML को ऐसे करके। जब पता हमको कि पेयर में ही आते हैं तो हम उसको ओपन कर दिए, क्लोज कर दिए। अब हमको लिखना कहाँ, इसके बाहर लिखना है कि अंदर लिखना? अंदर ही लिखा जाएगा कोई भी चीज़। दूसरा पॉइंट हमको पता है हेड शुरू होता है, होता है कि नहीं होता, और हेड भी कहीं ना कहीं बंद होता है कि नहीं, तो ये चीज़ हमको पता है जब तो बंद कर दो। उसके बाद हेड के अंदर एक चीज़ और आती है जिसको आपने अभी नहीं देखा, टाइटल। आप देखो कैसे, यहाँ देखो न्यू टैब आ रहा, यहाँ पे गूगल न्यूज़ आ रहा, तो हमारे वेब पेज का भी कोई नाम होना चाहिए कि नहीं। हमारे वेब पेज का जो नाम होगा वो कहलाता है टाइटल। तो हम कर देते हैं माय वेब पेज, ऐसे नहीं कर सकते अपन, माय वेब पेज फर्स्ट, पहला बना रहा है पहला। अब टाइटल का काम खत्म हो गया कि जिस भी टैग का काम खत्म हो गया उसको बंद करते जाओ। बंद करने के लिए कुछ नहीं करना, जो स्टार्ट करे वही एंड, और लास्ट में क्या जुड़ जा रहा है, क्या जुड़ जा रहा है ये स्लैश। तो ऐसा मान लो कि एक व्यक्ति सामने चल रहा है तो उसके पीछे डंडा लेके एक दूसरा व्यक्ति चल रहा है, डर ना लगे इसलिए, समझ गए। तो बंद करने वाला क्या है, स्लैश वाला, है ना। चलो हेड का काम खत्म हुआ कि नहीं बताओ। हेड का काम यही तक था ना, टाइटल डाल दिए और ख़त्म। अब बाकी काम बचा किसका, बॉडी का। तो बॉडी में हम यहाँ पे बॉडी शुरू करेंगे कि नहीं हेड के बाहर, कि हेड के अंदर करेंगे, हेड के बाहर। तो अब हम कर देंगे बॉडी, क्या कर देंगे, और बॉडी लाकर बंद कहाँ करोगे, HTML के जस्ट ऊपर करेंगे कि नहीं करेंगे, ये कर दिए। अब ये हमारा बन गया स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर मतलब समझते हैं कि भाई आप सांचा बनाते कि नहीं कोई चीज़ का, तो बना बना लिया है, अब आपको रॉ मटेरियल डालना निकालना है। तो ऐसे ही आपका स्ट्रक्चर बन गया वेब पेज का। अब आपको कुछ भी चीज़ें कहाँ लिखना है, बॉडी के अंदर। देखो टाइटल आपका काम हो गया तो कोई ज़रूरत नहीं है वहाँ की। अब अब हमको ज़रूरत कहाँ की है, बॉडी की। तो हम यहाँ लिख देते हैं welcome to my web page, ऐसा लिख सकते हैं, है ना। चलो अब सेव करने की बारी आती, तो सेव आप नॉर्मल कर दोगे डॉट टी एक्स टी में तो दिक्कत हो जाएगी। तो मैंने क्या बताया, वेब पेज है तो डॉट HTML लगाना ज़रूरी है। तो आपका एक फोल्डर बना लो, डेस्कटॉप में एक फोल्डर रहना चाहिए, कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ एक फोल्डर बना लो और यहाँ वेब पेज नाम से अपने डेस्कटॉप में एक सेपरेट बना लेना, या अपने नाम से बना लेना, उसमें आप डेली डेली प्रैक्टिस कर रहे हो वो सेव करते जाओ, ठीक है। नाम से सेव करना अलग अलग। चलो ये वेब पेज ओपन करें, ये देखो नाम देना पड़ेगा कि नहीं, तो यहाँ अपन कर देते हैं वेब पेज फर्स्ट, पर डॉट HTML लगाना भूलना है क्या, डॉट HTML। देखो क्या लगाया अपन ने, कोई भी नाम देना जरूरी है। उसके बाद नाम कैसा रहेगा, मीनिंगफुल रहना चाहिए जो काम हमने करे हैं। उसके बाद क्या लगाओगे, डॉट HTML, और सीधे ले जाकर क्या कर दोगे, सेव, है ना। इसको कर दो मिनिमाइज, सबको मिनिमाइज कर दो।
ठीक है, ये मिनिमाइज कर दिए हमने, कहाँ सेव करे बताओ जरा, वेब पेज नाम से सेव करे, लोकेशन पता रहेगी आपको। दूसरी चीज़, आप ब्राउज़र अगर जाओगे, कोई भी ब्राउज़र, जैसे मान लो इसकी नई टैब अपन ओपन करते हैं, ये नई टैब अपन खोल लेते हैं यहाँ पर। यहाँ देखो ओपन करने का ऑप्शन तो रहता नहीं, पर आपको पता है कंट्रोल के साथ ओ दबाते हैं तो ओपन हो जाता है, होता है कि नहीं होता, कंट्रोल ओ। तो देखो आप देख सकते हैं ओपन का डायलॉग बॉक्स खुला। अब यहाँ जाकर अपन ढूंढ नहीं सकते, डेस्कटॉप, वेब पेज, और इस वेब पेज को हमने ओपन कर ली। देखो जरा खुला कि नहीं। हमने ऊपर कुछ लिखे थे टाइटल में, टाइटल लिखे थे, क्या लिखे थे, ये लिखे थे, आ गया। बीच में स्क्रीन में ये लिखे थे, आ गया। तो दोनों चीज़ जब आ गई मतलब हमारा वेब पेज सक्सेस हो गया कि नहीं हो गया। तो हमने अभी क्या क्या सीखे, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए कि HTML क्या है, HTML के बारे में बताइए, और दूसरी चीज़ उसका स्ट्रक्चर को समझाइए। तो स्ट्रक्चर इतना बनाना आपको और हर एक चीज़ को समझाना है। HTML base tag होता है, इसके बारे में थ्योरी पढ़ने मिलेगी, ठीक है। बेस टैग होता है, इसी से पहचान होती है कि वेब पेज है कि नहीं, ठीक। उसके बाद हम हेड लिखेंगे, हेड के बाद हम क्या लिखेंगे, टाइटल। हेड क्या करता है, टाइटल बार को कंटेन करता है। टाइटल क्या प्रदर्शित होना चाहिए नाम उसको दर्शाता है, टाइटल को भी बंद कर दिए। हेड का काम एंड, उसका काम खत्म। उसके बाद बॉडी, बॉडी क्यों लेते हैं हम, जो भी वेब पेज में मेन विंडो में जो चीज़ें शो होती है वो सब कहाँ शो होती है, बॉडी के अंदर। मतलब जो भी चीज़ हमको शो कराना है वो सब कहाँ लिखेंगे अपन, बॉडी में। समझ गए? तो बॉडी भी समझ में आ गई। और हर एक टैग का काम खत्म होने के बाद पश्चात हम उसको क्या कर देते हैं, बंद। समझ गए इतना? अगर कंटेनर टैग आ जाए, स्ट्रक्चर क्या है HTML का, या फिर आपको बेसिक जो भी स्ट्रक्चर आए, तो इससे रिलेटेड चीज़ों में आपको यही बनाना है और इसको समझाना है, ठीक है। आगे जाके इतना रट गया, इतना रट गया मतलब दो चार बार बना लोगे कंप्यूटर में तो आपको रट जाएगा आराम से, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। चलो इतना समझ में आ गया। तो इतने की आप अच्छे से अभी प्रैक्टिस करोगे, उसके बाद कोई दिक्कत आए तो फिर से बताना है। तो बेसिक रूप से आपको बनाना है और सेव करते समय ध्यान देना डॉट HTML, और आपको रन कराना डायरेक्ट इस फोल्डर में जाओ, डबल क्लिक करके भी आप रन करा सकते हैं। कौन से ब्राउजर में रन करना वो बता देगा खुद ब खुद। जैसे फिर से इसको खोलो तो देखो दूसरा वेब पेज में खुल गया है ना, ठीक है। इतना रन कराओ पहले।